Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे कि भारत और अफगानिस्तान की पर्दे के पीछे काफी देर से बातचीत चल रही थी और ये बात आज ऑफिशियल हो गई है। तो इसी मुद्दे पे आप देखेंगे मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है। और ये दोनों ना सिर्फ बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, बल्कि चर्चा करेंगे भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में भी। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
सर दो तीन टॉपिक्स हैं आज, आ, सब इंडिया पाकिस्तान से रिलेटेड हैं आप और अफगानिस्तान से भी। इंडियन डेलीगेशन गया है अफगानिस्तान, उस पर भी हम बात करेंगे, उनकी आपस में बातचीत हुई है कई चीज़ों के ऊपर, वो साथ में काम करने जा रहे हैं। फिर अमेरिका ने भी इंडिया पाकिस्तान से कहा है कि वो आपस में कुछ अपने टर्म्स जो हैं वो ठीक करें। मोदी जी आ, कश्मीर गए हैं 2019 के बाद फर्स्ट टाइम, और वहाँ काफ़ी उन्होंने डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स भी शुरू करने का कहा है जब से 370 हटी है। उसके अलावा यहाँ पे आईएमएफ की बात की जा रही है और जरदारी साहब एज अ प्रेसिडेंट आने वाले हैं।
और देखें, इसमें आपने तो कूजे में दरिया बंद कर दिया, आपने तो सारा सब कॉन्टिनेंट ही कवर कर लिया। लेकिन इसमें जो बातें नजर आ रही हैं वो जो सबसे ज्यादा कंसर्न है बिलखसूस पाकिस्तान के हवाले से कि अफगानिस्तान तालिबान जो हैं वो they are tilting towards India. मैंने अब उसमें बल्कि मैं कुछ चीजें बताना चाहूंगा कि पिछले कुछ दिनों में मेरा जो अफगानिस्तान के हवाले से पढ़ रहा था मैं कि वो पाकिस्तान से जो वहां के ट्रेडर हैं वो पाकिस्तान से ट्रेड भी नहीं कर रहे हैं और वो they are moving towards Iran, Iran के साथ ट्रेड कर रहे हैं और जो दूसरी स्टेट्स हैं, जो रशियन स्टेट्स हैं, उनके साथ किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, वहां से ट्रेड कर रहे हैं। पाकिस्तान के साथ वो ट्रेड भी ऑलमोस्ट उन्होंने बंद कर दिया। दूसरा यहाँ पे ये बताना चाहूंगा कि इस वक्त तालिबान जो है वो चाइना के साथ रिलेशनशिप अपने वो उनका आपको आपने देखा होगा कि माजी में वो उनका एक पूरा व, उनका वफ्द गया था और उन्होंने चाइना में जाके वहां काफी मीटिंग्स की हैं और बल्कि कॉन्ट्रैक्ट भी किए मिनरल्स के हवाले से चाइना के साथ। अब वो अब उनका पहले एक वफ्द भारत भी जा चुका है। अब वो जो सेक्रेटरी मिस्टर सिंह हैं उनके साथ मीटिंग हुई उनकी। तो जो और दूसरी तरफ मैं बताना चाहूंगा कि आप आपके सर्कमस्टांसेस क्या है। आपके सर्कमस्टांसेस ये हैं कि आपके जो नुमाइंदे हैं यूनाइटेड नेशंस में मुनीर अकरम साहब, उन्होंने अगले दिन स्पीच की है और उन्होंने दर हकीकत पाकिस्तान यूनाइटेड नेशंस को कह रहा है कि वो तालिबान को कहे कि टीटीपी को कंट्रोल करे। वो क्यों करेंगे भाई? अब ये टीटीपी है क्या है? माजी में अगर देखा जाए तो आप इन, आप सपोर्टर थे इनके।
आपके पिछले प्राइम मिनिस्टर जो है वो कहते थे असेंबली में खड़े होके कि उसामा बिन लादेन शहीद हैं और उसके बाद आपने जश्न मनाए जब तालिबान आए थे और टीटीपी जिसका नाम ही तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, तो वो कंट्रोल करें जाके।
तहरीक तालिबान पाकिस्तान से, तहरीक तालिबान।
हाँ तहरीक तालिबान पाकिस्तान, तो वो अब उनको कंट्रोल करें जाके यूनाइटेड नेशंस किस तरह हो सकता है?
जी जी।
और दूसरा ये कि दर हकीकत अगर आप यूनाइटेड नेशंस को कह रहे हैं कि जाके वो इंटरवीन करें, आप कमजोर नजर आ रहे हैं, आप नजर आ रहे हैं कि आप आप अपने मसाइल खुद हल करने की सलाहियत नहीं रखते। और टीटीपी चाहती क्या है? टीटीपी चाहती है कि वो इस्लामाबाद पे अटैक करे और अपनी मर्जी की इस्लामिक गवर्नमेंट को एस्टेब्लिश करे। अब मैं टीटीपी कौन है? आपने आपके पिछले जो मुर्शद वजीर आजम थे उन्होंने जो पकड़े हुए थे तालिबान टीटीपी उनको रिहा किया था। वो कहते थे पचास हजार या पांच हजार जितने भी ये तालिबान हैं उनको ला के सूबा सरहद के अंदर रिहेबिलिटेट किया जाए, उनको आबाद किया जाए, बल्कि कई किए उन्होंने, उनको लाए वापस। फिर ये टीटीपी कौन है कि आपके पिछले इंटीरियर मिनिस्टर कहते थे कि इनके पांच हजार फैमिलियों के बच्चे, फैमिलियां, उनकी बच्चे बीवियां इस्लामाबाद के आसपास रहते हैं। ये अभी पीछे कल की बात है, शेख रशीद साहब की मैं बात कर रहा हूं। आज आप कहते हैं कि यूनाइटेड नेशन जाके उनको कंट्रोल करें, तो ये दर हकीकत आपकी अपनी पॉलिसियां हैं। आप कभी एक साइड पे जाते हैं, कभी आप कहते हैं अच्छे तालिबान बुरे तालिबान में फंस जाते हैं, आप कभी कुछ करते हैं कभी कुछ करते हैं, कंफ्यूज हैं आप हर मामले में। लेकिन अब वो भारत है, उसमें दो चीजें, भारत की बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट है वहां पे। इन्वेस्टमेंट से मुराद ये है कि आपने देखा होगा कि उनकी पार्लियामेंट की बिल्डिंग भी भारत ने बनाई थी, उनके पुलिस और आर्मी को भी ट्रेन वो करते रहे हैं, और उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर में उन्होंने बहुत ज्यादा पैसा इन्वेस्ट किया था, 17 काउंसिल जनरल थे उनके वहां पे। तो अल्टीमेटली अभी भारत उनको एक्सेप्ट तो नहीं कर रहा है, लेकिन वो they wanted to normalise the relationship with them, और वो they are moving few steps ahead of you. जिस तरह के आप आप खुद जो है आप अपने इंटरनल इशू ही नहीं सॉल्व कर पा रहे, आप एक्सटर्नल इश्यूज को किस तरह ठीक करेंगे। दूसरी बात यह है कि अमेरिका आपको कहता है कि रिलेशनशिप भारत से ठीक करें, वो किस तरह कह सकते हैं, वो थर्ड पार्टी है। जब तक आप खुद अपने मामलात ठीक नहीं करेंगे, आपको जब आप दोनों तरफ से आपको एतमाद का इशू है, जब तक आप खुद बेबी स्टेप्स नहीं लेंगे, जब जब तक आप खुद रियलाइज नहीं करेंगे कि आपकी सर्वाइवल का इशू है कि अपने नेबर्स के साथ रिलेशनशिप ठीक करें, तो तीसरा बंदा क्रॉस अटलांटिक इतने दूर मीलों से बैठ के आपको किस तरह कुछ कह सकता है कि आप अपने रिलेशनशिप ठीक करें। वो भी इसलिए कह रहे हैं कि आजकल you are in the camp of America के आसपास फिर रहे हैं, आईएमएफ की वजह से आपने चाइना को अबेंडन किया हुआ है। उन्होंने एक ये टूटी फूटी स्टेटमेंट किसी पेड जर्नलिस्ट के, के कहने पे दे दी होगी उन्होंने, क्योंकि वरना America is not interested in देखा जाए तो वो यूक्रेन से ही नहीं निकल पा रहे, उससे आगे नहीं जा रहे। गाजा की जंग जो हालांकि फाइनेंस अमेरिका कर रहा है वो भी उनके कंट्रोल में नहीं है। बर्नी सैंडर यहाँ पे एक बड़े प्रोमिनेंट लीडर हैं। आज से कुछ अर्सा पहले उन्होंने अपनी तकरीर में बड़ी खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा कि असला भी अमेरिका दे रहा है, पैसा भी अमेरिका दे रहा है गाजा की जंग में, लेकिन इसराइल अमेरिका से बात, अमेरिका की बात सुनने से इनकारी है। तो ये अमेरिका के अपने हालात हैं। अगर अमेरिका से पूछा जाए भाई आप अपने हालात दुनिया से ठीक कर लो, तो वो अपने हालात ठीक करने के काबिल नहीं है, किसी को एडवाइस वो क्या करें। दूसरा, इस वक्त अगर देखा जाए तो आप भारत के अंदर election campaign is on the rise. Modi साहब, मैं तो कहता हूं कि वो कभी भी इलेक्शन मोड से बाहर नहीं आए, वो पूरे भारत के दौरे पर निकले हुए हैं, हमेशा ही रहते हैं। कश्मीर का दौरा किया। मैं जो खासकर अबू धाबी के अंदर, जो मैं दुबई के अंदर सबसे बड़ी कंपनी अमार कंपनी है, जो कि अपने प्रोजेक्ट करना करने जा रही है कश्मीर के अंदर, मॉल ऑफ कश्मीर बनाएंगे वो। आप अगर दुबई जाने का इत्तेफाक हो तो हर दूसरी बिल्डिंग के ऊपर आप देखेंगे अमार ग्रुप। और दूसरा, जिस तरह के दुनिया का सबसे बड़ा ब्रिज जो है, ऊंचा ब्रिज, वो कश्मीर में बनाया गया है, जिसकी हाइट जो है एफिल टावर से भी ज्यादा है। तो कश्मीर में दर हकीकत जब से वो उसको यूनियन टेरिटरी बनाया गया है, वहां पे काफी डेवलपमेंट हो रही है, इसमें कोई शक नहीं है। बल्कि मैं मुझे हमेशा इस चीज का एहसास होता है कि वहां जब सारे हालात ठीक होंगे तो आप अपने कश्मीरियों को क्या जवाब देंगे। ये एक बहुत बड़ा आपके लिए परेशानी का मौका होगा, टाइम आने वाला है। बल्कि जो एक सबसे बड़ा इस वक्त इशू आ रहा है आपका कि आपके वज़ीर आज़म साहब ने हल, हल्फ उठाते ही पहला जो उन्होंने स्टेप उठाया है, आईएमएफ को ग्रीन सिग्नल दिया है, उनके बातचीत शुरू की जाए उनसे। तो एक जो महंगाई का तूफान आएगा, आईएमएफ आपका बजट बनाएगा, उसमें सबसे बड़ी चीज क्या होगी कि पेट्रोल गैस और आपकी पेट्रोल और गैस और डीजल की प्राइसें बढ़ा दी जाएंगी। जब वो बढ़ेंगी तो आपकी हर चीज की प्राइस बढ़ेगी और उसकी चीखें कश्मीर से भी सुनी जाएंगी। तो आप उसको किस तरह कंट्रोल करेंगे? आपके भी हालात खराब होने वाले हैं मजीद महंगाई के हवाले से। दूसरा, अब वो अब जो आईएमएफ की पहली कंडीशनें हैं कि आपके जो बड़ी कारपोरेशन जो नहीं चल रही हैं, जिस तरह पीआईए है, जिस तरह स्टील मिल है, उसको प्राइवेटाइज करें। तो जाहिर है जिस तरह आप माजी में करते हैं चीजें को फ्रंटमैन अपना ही सामने रख के, ये आपके जो रूलिंग एलीट के लोग हैं ये उसको ले लेंगे, किसी अपने भाई भांजे को, को कंपनी बना के देखेगा, क्योंकि आपके अंदर फेयर चीज तो चलने से आप बिल्कुल कासर हैं। जिस तरह के। और दूसरा एक आईएमएफ के हवाले से आपने बात की है, आईएमएफ ने हमारे मुर्शिद साहब को कह दिया है एब्सोल्युटली not. उनकी स्टेटमेंट आ चुकी है सामने सामने कि हम सियासी चीजों के साथ डील नहीं करते। मैं हैरान था कि जब इन्होंने आईएमएफ को लेटर लिखा था, खान साहब ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट हैं, सारा दिन वकील उनके सामने दरबार लगा के बैठते हैं, उनको ये नहीं पता था कि आईएमएफ गवर्नमेंट से डील करती है, अपोजिशन से एडवाइस नहीं लेती।
बल्कि गवर्नमेंट के साथ भी डील करती है अपनी मर्जी से, अपनी टर्म्स के ऊपर। और वो टर्म्स जो है आपने कोई ना कोई चीज आप, मैंने आपको हमेशा कहता हूं कि आईएमएफ गुर्दे लिखवाती है कंट्रीज के, तो वो गुर्दे आपके 250 मिलियन लोगों के हैं। खान साहब का उसमें कोई लेना देना नहीं था, पता नहीं क्यों खान साहब ने ये इतनी तकलीफ की है और अपने हालात, अपने रिलेशनशिप एस्टेब्लिशमेंट से मजीद खराब कर लिए। पहले भी इसी तरह की हरकत की थी इनके फाइनेंस मिनिस्टर ने, दो चीफ मिनिस्टर्स को जो ऑडियो लीक हुई थी वो कह, कह रहे थे कि आप लेटर लिखें आईएमएफ को कि हम आपको पैसे नहीं देंगे, हालांकि वो फेडरल गवर्नमेंट का मैटर होता है। लेकिन खान साहब पता नहीं ये किस तरह के दर हकीकत जन, जन्नात के हवाले से चलते हैं। किसी कालू काले जादू का रिजल्ट था कि किसी ने कहा होगा कि आप लेटर लिखते हैं आईएमएफ को, हो सकता है चल जाए वो, लेकिन वो तीर नहीं चला है। उसका भी उन्होंने जवाब दे दिया आईएमएफ वालों ने। उन्होंने कहा कि भाईजान हम एब्सोल्युटली not, हम अपोजिशन से डील नहीं करते, हम गवर्नमेंट के साथ डील करते हैं। और आजकल जिस तरह के आपके हालात थोड़ा सा भारत के साथ अमेरिका स्लो डाउन हुआ है, जिसका आप फायदा उठा रहे हैं।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। तो दोस्तों जब से भारत और अफगानिस्तान की जो बातचीत है वो ऑफिशियल हुई है और पूरी दुनिया में इसकी खबर फैली है, तब से पाकिस्तान में काफी ज्यादा गहमा गहमी है और पाकिस्तानी मंत्री से लेके जो पाकिस्तानी स्टैब्लिशमेंट है वो काफी ज्यादा बौखलाया और घबराया हुआ है, क्योंकि हम जानते हैं जो अफगान तालिबान है वो पाकिस्तान से कितनी नफरत करता है। आए दिन हम देखते हैं जो टीटीपी है वो पाकिस्तानी आर्मी और एस्टेब्लिशमेंट के लोगों के ऊपर हमले करता है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी और इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।